सचिन तिंदूलकर के बेटे अर्जुन को IPL में मिली जगए वो भी इस टीम में अब से कुछ दिन बाद IPL शुरू होने वाला है इसके लिए इस बार फिर से खिलाडियों को खरीदा जा रहा है भारत में IPL की दिवानगी इतनी ज्यादा है कि करोडों की संख्या में लोग इसके दिवाने हैं IPL में कई बार ऐसे नए नए चेहरे उभर कराए हैं जुन्होंने अपनी बैटिंग के दम पर अच्छी खासी टीम के पसीने छुड़ा दिये थे भारत में किसी भी प्रकार का क्रिकेट हो इसके लिए दिवानगी ज्यादा देखी जाती है क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदूलकर को लोग आज पूझते हैं और उन्हें अपना आधाश मानते हैं मास्टर ब्लास्टर का लड़का अरजुन तेंदूलकर भी अब क्रिकेट के लिए तयार है आज हम आपको सचिन के लड़के के बारे में अच्छी ख़बर बताने जा रहे हैं जिसे जानने के बाद उनके फैंस खुशी से जूम उठेंगे हम बात कर रहे हैं अरजुन तेंदूलकर की जिनका जन्म 24 दिसंबर 1999 को मुंबाई में हुआ था बता दें अरजुन बाएं हाथ से गेंद बाजी करते हैं जो उनके पिता के विप्रीत है अरजुन एक औल राउंडर खिलाडी के रूप में उभर के आ रहे हैं भारतिय खेल के इतिहास में उन्हें जूनियर तेंदूलकर के नाम से भी जाना जाता है अरजुन अपने पिता के सपने पूरे करने के क्रिकेट को लेकर दिन रात मेहनत कर रहे हैं सचिन का सपना है कि उनका बेटा भी उनकी तरह विश्व फ्रसिद्ध क्रिकेटर बने, अब IPL शुरू होने जा रहा है जिसमें कई सारी टीम के खिलाडी हिस्सा लेते हैं, IPL को भारत में काफी पसंद किया जाता है और नए खिलाडी को टीम में प्रवेश करने के लिए यह अच्छा मवका होता है, IPL को BCCI द्वारा ही संचालित किया जाता है, इस बार IPL का 11 वा सीजन शुरू होगा, यह IPL एक बार फिर से पूरा नयाद दिखाई देने वाला है, इस IPL में चेन्नाई सुपर किंग्स और राजस्थान रोयल्स दो साल बाद वापसी करने जा रही हर टीम 11 खिलाडियों का चयन करती है, जिसके लिए खिलाडियों का चयन भी कर लिया गया है, इसी बीच एक बड़ी ख़बर आ रही है कि अरजुन तेंदूलकर भी इस IPL में खेल सकते हैं, बता दें अरजुन इस बार IPL में मुंबई इंडियन की तरफ से खेलते नजर आ स करते हैं, फिलाल आज के लिए बस इतना ही, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले, शुक्रिया.